हेलो दोस्तो आज हम फिर से आप पेलिए एक नई वीडियो लेकर आ गया है जो किया है इलेक्ट्रिक हमर के उपर जिसकी मेनफेक्ट्रिंग 2010 में बंद कर दी गई थी जनरल मोटल ने इसे दुबारा रिलाउंच कर दिया है तो दोस्तो आज मैं इसके बार मैं आपको डिटेल दूँगा तो चलो दोस्तो करते हैं वीडियो स्टार्ट हमर एक नए रूप में आ गई है दोस्तो आप वीडियो में देखेंगे कि यह कितनी बदल गई है पहले से दोस्तो यह कंप्लीट चेंज है आप देखो हमर कैसी लग रही है दोस्तो पूरी एलेडिक्स में हैड्रोल स्वेंसर में जो कि उप्लोडिंग में काफी वर्क करता है और यह पीचे से भी एलेडिया अदरव पूरा चेंज है और ऊपर से ग्लास टॉप है हमर काफी स्ट्रॉणग लग रही है और यह दो वेरिंटे में अ जिसमें पिक-प ट्रक और एक हमर स्वी है हमर में आपको एक फीचर मेरेगा जो कि काफी खास है जो पीस्पोर्स ग है यह जो कि यह काफिटीज है इतनी भारी होनी के बाव जूद सकते काफिघे Yep है ऑप काफ धनर कंश में क्या गाडी दीज क्या है इसे मॉपने कफ़ी गाड़्य में देखा जा रहा है और में हमाट्र पृशी ज़काया पार्किंग और वागर हमें काफी हेल्प करें हमर में ऐसे फीचर्ण है जो कि आज की गाड़ी में आपको देखने को नहीं मिलेंगे इसमें कफी एड़वांस बना दिये पिछली वाली हमर से काफी ज्यादा एड़वांस काफी पावरफुल है दोस्तों इसकी बैटरी इतनी पावरफुल है और इसके चार्ज इतना बढ़िया है जो कि आपको किसी गाड़ी में और देखने को नहीं मिलेगा इसको 10 मिनिट के चार्ज पर 160 किलोमेटर तक चलाया जा सकता है दोस्तों जो कि काफी काफी अच्छी बात है इसमें आपका टाइम काफी बच्छेगा जिस कर जैसे भी मैंना हाइड्रोलिक सस्पेंशन के बारे में आपको बताया तो देखो अभी किस तरह ओफ रोटिंग के टाइम हाइड्रोलिक उपर जाता और किसे पत्थर को पार आसानी से कर देगी दोस्तों इसमें काफी एडवांस लेवल की गाड़ी बनाई गई है और दो इसमें 1000 भी है तो कितनी पावर जनेरेट करता है दोस्तों इस अनजर लेगे और कितना टोर जनेरेट करता है मैं आपको यह बहाँगा फोर्चूनर जो कि 500 मैक्सिम Blood करता है यह है, दोस्तों 15 मैक tous जनरेट करता है तो दोस्तों आप इसे अन्रज्र लग्या हो हैं है, कितनी पावरफुल दोस्तों इसमें टिन कैमरे इस थोड़ है जो आपको और किसी गाड़ी में देखने को नहीं मिलेंगी है काफी अलग गाड़ी है काफी स्पेशल गाड़ी है जो के उफ रोड़िंग में काफी यूज आते हैं ऐसे कैमरे हैं इसके अंदर दोस्तों कर वीडियो थोड़ी भी पसंद है यहो तो लाइक और शेयर जरू करेंगर ना पसंद है यहो तो आप डिसलाइक कर सकते हैं